हेलो 10th class students आप सब का स्वागत है definite success पाटशाला के इस प्लेटफॉर्म पे जहां पर आपको मिलता है best education वो भी best faculties के द्वारा ही तो चलिए start करते हैं इस वीडियो को इस वीडियो में हम लोग कवर कर रहे हैं case based questions yes case based questions sample paper 2023 जो आप लोगों के पास मैं यहां पर मान के चल रहा ह हों की है नहीं भी है तो प्लीज नीचे लिंक में जाके description box में जाके आप लोग लिंक मिलेगी उसमें आप लोग फिल करिये form को और यह hardcopy पाईए तो sample papers 2023 के जो papers में last के जो तीन questions से तीन चार questions हैं जहां पर case based questions हमने दिये हुए हैं उनका solution में इस वीडियो में आपको दे तक आप लोगों ने mcqs वाला वीडियो नहीं देखा short answer variety नहीं देखी है very short answer variety नहीं देखी long answer नहीं देखी तो प्लीज वह चारो वीडियो को पहले watch करें चारो वीडियो के link इस वीडियो के नीचे description box में available है तो चलिए start करते हैं sample paper 2023 का यह है question number आपका e section का ठीक है e section का है question number 36 तो यहां पर जो e section है इससे पहले तक के हमने पूरे d section तक के videos मतलब जो चार section मैंने बनाए है चार videos बनाई है वो आपको already यहां पर available है done यह जो है section e case based question से हर एक question चार marks का है अब आपको करना क्या है case based questions basically होते क्या है तो यह देखना question number 36 में story लिखी हुई है कहानी लिखी हुई है को statements दिये हुए है आपको उनको read करना है और अगर उसके साथ में कोई drawing दिया है तो वो data drawing में देखते हुए आपको कोई 4 question 5 question यह 2 question दिये गए होंगे आपको उन questions को solve करना है simple तो आपको पूरी story लिखी है इस story के अंदर आपके पास एक case लिखा हुआ है एक आपको story लिखके दिये उसके अंदर maths related जो आपके ध्यान रखना है और का मतलब है यहां तो यह करिए यह करिए लेकिन आप देखें यहां पर आपको total तीन पार्ट पूछे गए first second third first part में कोई और पार्ट नहीं है second part में a या b में से कोई एक attempt करना है और फिर आपके पास third part है इसका मतलब आपको third part to compulsory attempt करना कई बच्चे गलती यह करते हैं कि यह दो कराते हैं और यह दोनों नहीं करते तो यहां पर यह drawing देकर हमसे यह बूला गया है कि governing council of a local public development authority of dharadun decided to build an adventurous playground अब governing council का मतलब यहां पर एक council है मतलब internal कोई एक उन लोगों ने एक लोगों के एक पूरा एक बनाया होगा बनाया होगा उन पहाड़ी के उपर on the top of the hill which will have adequate space for parking और उसमें parking के लिए बहुत अच्छी space होनी चाहिए after survey it was decided to build rectangular playground with a semi circular area allotted for parking at one end of the playground अब आप समझेगा इन्होंने survey किया land का जो इनके बाद जमीन available थी उस जमीन पर इन लोगोंने एक sports complex type बनाने का सोचा जिसमें इन्होंने कहा कि इतने area में हमारा playground होगा ठीक है तो यह area खिलने वाला होगा और यह जो area है goal वाला part यह goal वाला length and the breath of the rectangular playground यह है हमारे काम का statement देखीगा हमें length of breath दी है किसकी rectangular playground की हमें यहां पर बूला है कि आप यहां पर क्या करें यहां यहां पर कुल मिलाके आपको जो है हम लोग length of breath बतायते हैं किसकी playground की तो यहां पर इन लोगोंने बूला यहां से लेके यहां तक की यह है length और यह है इसकी breath breath है seven units length है 14 units there are two quadrant of radius two units on one side for special seats यह pavilion type का एक area बना दिये लोग ने playground में ही यहां पर जो लोग आएंगे match देखने के लिए जो भी देखने के लिए वो यहां पर आकर बैठेंगे तो यह sitting area बना दिया जो कि playground के अंदर है लेकिन parking area जो इन गाड़ियों से लोग आएंगे वो गाड़ी वाला area यहां पर इन लोग ने दिया है अब आपको इस data पर based कुछ questions दिये हैं आपको वो questions को करना है solve simple ठीक है तो हम इसी drawing को आगे carry करके लेके चलते हैं और we questions देखते हैं हमें क्या questions यहां पर दिये गए है तो सबसे पहले gonna get given part में हमें क्या क्या given है given part में हमें length दी है length of playground to जहां पर खेलना है जो खेलने वाली जगाह में उसकी लेंध आपको भी ऊंख में थीया है आ। 14 units की length है breath जो है ये 7 units की है ये हमारे rectangular playground की length और breath है जो parking area है अगर मैं parking area की बात करूँ तो जैसा drawing दिख रहा है मैं कहूंगा parking area जो है वो semi-circular done तो ये semi-circular part जो है ये parking area है मैं कहूंगा parking area parking area is semi-circular parking area is semi-circular तो ये कैसा है ये semi-circular है और semi-circular है इसका मतलब मैं ये बोल सकता हूँ कि यहाँ पर यहाँ पर radius की बात होने वाली है तो radius इतने area का अगर मैं radius देखूँ यह जो semi-circle है मतलब circle का आधा देख रहा है तो इसका जो radius होगा वो complete यहां से यहां तक जो seven units दिये उसके आप कर दिजिए तो वो आएगा two quadrants quadrants का मतलब है एक circle का one by fourth part मतलब एक circle के जब आप चार तुकड़े कर देते हैं तो यह जो part दिया है यह one by fourth है यह भी part one by fourth है ठीक है जिसका radius आपको two units का दिया है radius two units का दिया है तो यह भी चीज हम यहां पर लिख लेते हैं sitting area का quadrant का ठीक है तो there are two quadrants parking area हो गया move करते हैं इसके question की तरफ तो यह जो given part था वो हमने लिख लिख लिया इसका question क्या है what is the total perimeter of the parking area आप parking area का perimeter बताईए parking area का perimeter perimeter का मतलब outer boundary होती है तो parking area यह है इसका perimeter बताना है बस इतने का perimeter बता रहा है तो मैं सबसे पहले वाला पार्ट first part कर लेता हूं यहां पर प्रॉपर ते कैसे solve ठीक है तो perimeter perimeter of parking area और यहां पर अगर मैं देखूं तो क्योंकि यह semi circle है circle का perimeter मतला circumference होता है two pi r perimeter of parking area की अगर मैं बात करूं तो यह सिर्फ pi r आएगा क्यों पार आए पायार आएगा क्योंकि two pi r पूरे circle की boundary होती है जिसको मैंने कर दिया हाफ तो यह पायार आएगा तो पारिमीटर ओफ पार्किंग एरिया यह वाली लाइन पायार प्लस 7 यूनिट प्लस 7 यह आपको वैल्यू देनी है तो perimeter of parking area निकल के आ जाएगा चलिए तो यहां पर सबसे पहले perimeter find कर लेते हैं तो 22 by 7 multiplied with 3.5 का radius है आर तो मैं इसको बोलूँगा 35 by 10 multiplied with sorry plus तो यहां पर यह आपको प्लस करनी है straight line तो प्लस 7 डन और यह value हमारी solve होके बनेगी 5 30 times 5 times 7 is 35 बच्चा 5 5 से 10 गया 2 times 2 से 11 गया 22 गया 11 तो 11 प्लस 7 इस 18 मैं कहूंगा जो perimeter आया है first part में perimeter हमारा निकल के आया है 18 units का done यह first part का हमारा answer आया है अभी हम move करते है second part के option की तरफ ठीक है what is the total area of parking area and the two quadrants आप area बताईए कौन सा parking area वाला area ठीक है और यह जो बैठने वाला है दो quadrants है जहां पर sitting arrangement किया है यह कितना area आपके पूरे इसका part है तो मैं इसका area निकालता हूं एक sheet ले लेता हूं इसका second part करने के लिए तो second part में हमें उन्होंने बोला है total area total area of parking and and sitting जहां पर बैठने वाला हमने बंदोबस किया हुए वहां का area तो हम कहेंगे total area of parking क्योंकि semi circular था तो यहां पर यह आएगा आपका कितना तो area of semicircle is pi r square by 2 पूरे circle के area में से semicircle मतलब आधा करना है तो pi r square का half कर दिया plus sitting area की अगर मैं बात करूं तो sitting area में quadrant था quadrant मतलब one by fourth part of the circle ठीक है तो two parts है ठीक है और one by fourth part of the area of circle that is pi r square यह आपको बहुत clear होना है ठीक है तो one by fourth of the circle का area क्योंकि ऐसे दो तुकड़े थे तो two इसकी value add होगी इसकी value के साथ तो मेरे पास total area of parking and sitting area आ जाएगा एक बार हम देख लेता है हमसे यही पूछा था what is the total area of parking and the two quadrants and the two quadrants चलिए कर लेते हैं इसको भी solve तो यहां पर सबसे पहले value substitute कर लेते हैं 22 by 7 multiplied with radius 35 upon 10 multiplied with 35 upon 10 divided with 2 पाई की value डाल दी आर की दो values डाल दी ठीक है आर स्क्वाइर था डाल दिया plus 2 multiplied with bracket में 1 by 4 multiplied with pi की value है 22 by 7 अब यह था quadrant का area ठीक है तो यहां पर radius आपको दिया था 2 तो multiplied with 2 into 2 done यह आपको करना है solve चलिए solve करते हैं तो यहां पर हम solve करने पर देखेंगे कि 7 से 35 गया 5 times 5 से 10 गया 2 times 2 से 22 गया 11 11 बच रहा है 11 into 35 into 10 11 into 35 into 10 into 1 by 2 plus 2 times bracket के अंदर देखेगा 4 से 2 into 2 कट गया यहां पर सिर्फ बच रहा है आपका 22 by 7 done इसको solve करते हैं तो यह solve होने पर देखेगा 5 7 times and 5 2 times तो यहां पर यह हमें हमारे पास बचेएगा 11 into 35 upon 20 तो एक काम करते हैं इसको solve करना है इसको decimal में change कर लेते हैं decimal में अगर change करूंगा तो यह आजाएगा 11 into 3.5 into 0.5 plus यह पूरी value add होगी इसके साथ मतलब 2 into 3.14 के साथ कर लेते हैं 22 by 7 की value pi की value तो वह आजाएगी 3.14 और यह हमारी value कितनी निकल के आएगी तो इसको solve कर लेते हैं 5 into 5 is 25 रफ वर्क में कर लेते हैं तो 5 into 5 is 25 2 carry 5 into 3 is 15 16 17 तो यह आजाएगा 1.75 multiplied with 11 तो यह आजाएगा 571 क्रोस 571 पांच दस ग्यारा बारा बारा कर दो carry 1 आठ और नो तो यह आपका आगया कितना 1.75 multiplied with 11 will give you 19.25 तो यह हमारी value आगे है 19.25 added with यहाँ पर आ जाते हैं 2 into 4 is 8 2 into 1 is 2.2 into 3 is 6 इसको add कर लेते हैं तो add करने पर जो निकल के आ रही है total area जो हमारा निकल के आ रहा है उसको हम लिख लेते हैं तो यह था हमारा second part फिर और पार्ट हम बाद में करेंगे ठीक है total area of parking तो यहाँ पर लिख लेते हैं वह वाला area का sum total आएगा आठ प्लस पांच तो यहां पर यह हो गया आठ प्लस पांच इस तेरा तो यहां पर 13 13 का 3 कैरी 1 4 & 5 तो 53 पॉइंट यहां पर और नौर छे पंद्रा पंद्रा का पांच तो कैरी 1 2 तो यह आगे हमारा 25.53 square units area निकाला है तो यहां पर यह लिखना जरूरी है square units नहीं तो teacher marks cut कर देंगी 25.53 मुझे comment box में जो बताइएगा चले move करते हैं हमारे पास इसका बी पार्ट जो और पार्ट है उसमें क्या बोला है what is the ratio of the area of playground to the area of parking area ratio निकालना है किसका ratio निकालना है area of playground to the area of parking ठीक है तो हमें ratio देना है एक sheet all ले ले लेते हैं इसका और पार्ट का second part solve करें done ठीक है इसके अंदर हमें बोला है आप ratio दीजिए किसका ratio देना है पीछा जाता हूं ratio हमें देना है area of playground area of playground area of playground upon area of area of parking बोली है एक बाइद देख लेका येस area of parking का तो area of parking का ये दो areas हमें देने है चलो area of playground की अगर मैं बात करूं तो वो है length into breath playground क्योंकि rectangular है तो length into breath area of parking की मैं बात करूं तो area of parking में है pi r square by 2 क्योंकि वो semi circle है उठाओ values यहां पर substitute कर दो length into breath की तरफ में जाता हूं तो length दिए 14 और breath दिए 7 तो यहां पर आ जाएगा 14 into 7 upon 22 by 7 multiplied with pi r square by 2 है तो r square की value r square की value होगी 3.5 upon 35 upon 10 लिख देता हूं 35 upon 10 और इसी के सामने यह जो upon 2 था उसको ले आता हूं तो 1 upon 2 हो जाएगा यह पूरी condition को हमें solve करना है हमारा answer निकल के हमारे सामने चलिए तो यहां पर solve करने पर यह आ जाएगा 14 into 7 into 7 upon 22 into 10 upon 35 into 10 upon 35 into 2 by 1 पूरे नीचे के fraction इसके सामने reciprocal होकर आ गए कट करने में असान ही हो जाएगी इसलिए हमने ऐसा किया 7 5 times 7 5 times 5 2 times 5 2 times हो गया 2 से 22 गया 11 times done हमारा answer क्या आएगा तो हमारा answer जो ratio निकल के आएगा ratio हमें देना था ratio हमारा क्या आ रहा है वो देखेगा ratio हमारा आ रहा है 14 into उपर बच्चे 2 into 2 तो उपर आ रहा है 14 into 4 upon 11 that is ratio हमारा निकल के आया 4 into 4 is 16 16 6 carry 156 upon 11 यह ratio निकल के आएगा clear है इसके third part पर आते हैं इसका third part क्या कह रहा है find the cost of fencing the playground and parking area at the rate of 2 per unit दोरबे के हिसाब से अगर इसकी fencing की जाती है ठीक है तो fencing बताईए playground तो parking की अलग-अलग fencing हो रही है तो playground और parking की fencing ठीक है तो perimeter of parking आपने 18 units already निकाला हुआ है ठीक है आपको से perimeter निकालना है प्लेग्राउंड का देखेगा मैं क्या कर रहा हूं एक शीट ले लेता हूं third part पर आ जाता हूं तो इसके third part में काया है cost of fencing cost of fencing हमें निकालनी है cost of fencing में मैं कहूंगा perimeter of playground added with perimeter of circle perimeter of parking इन दोनों का जो भी सम आया उसमें दोर पे multiply कर दीजें into two total cost of fencing निकल के आ जाएगी चले perimeter of parking हमारा 18 unit already है added with अभी playground का perimeter देखना और यहां पे जायातर बच्चे गलती करके आते हैं देखीगा जब आप perimeter parking का दे रहे थे तो already आपने यह वाली side include कर ली थी इसलिए 18 आया अब जब आप playground का perimeter निकालेंगे तो आपको इस तीन sides देखनी यह वाली यह वाली और यह वाली बस तो 14 प्लस 14 प्लस 7 यह याद रखना है आपको तो 14 प्लस 7 प्लस 7 प्लस 7 तो यहां पर यह आ जाएगा आपका दो मिनिट यस क्या है हमारा यह यह आजाएगा हमारा 14 प्लस 14 14 प्लस 14 प्लस 7 क्योंकि एक 7 ओल्रेड़ी आप parking area में add कर चुके हो इंटू 2 यह 2 के साथ जब मल्टिप्लाय होगा तो यह आजाएगा आपका सेवन 14 प्लस 14 इस 28 28 तो 18 प्लस 28 प्लस 7 देखेगा 30 38 38 प्लस 2 इस 40 46 46 प्लस 6 इस 52 53 तो यहां पर यह मेख्याल से एड होने पर 53 इंटू 2 आ जाएगा और यह हमारा आ जाएगा 106 ठीक है तो 106 रुपे लगेंगे टू इंटू 3 इस 6 टू इंटू 5 इस 10 106 रुपे लगेंगे 106 रुपे का खर्चा आएगा अगर 2 रुपे के हिसाब से फैंसिंग हो रही है तब यही हमें कोशन में बूला था हम कोशन चेक कर लेते हैं फाइंड दी कॉस्त ऑफेंसिंग ऑफफ प्लेग्राउंड एंड पार्किंग एरिया एडी रेट अफ टू पर यूनिट दोर पे हर एक यूनिट तो दोर पे हर एक यूनिट का मतलब हमारे जो टोटल यूनिट निकलके आए हैं वो 53 यूनिट निकल के आए और 53 यूनिट जब 2 रुपे से मल्टिप्लाय होगा तो 106 रुपे इसकी कॉस्ट आप फेंसिंग आएगी कुल मिला के हमने यह जो कोशन था कोशन नमबर 36 इसको कर लिया है खतम ठीक है केस बेस्ट कोशन था यहां पर केस बेस्ट को मैंन अब एक और अच्छा कोशन क्या बूल रहा है दो स्कूल है उनका नाम है P&Q decided to award prizes to their students for two games of hockey रुपीज एक्स पर स्टूडेंट हर एक बच्चे को एक्स रुपीज देंगे एंड क्रिकेट के लिए वाई रुपीज पर स्टूडेंट देंगे यह किस ने डिसाइड किया यह दोनों स्कूल ने मिलके डिसाइड किया ठीक है स्कूल पी ने फिर यह डिसाइड किया कि जो award दिया जाएगा वो होगा 9500 का ठीक है पांच बच्चों को और चार बच्चों को दिया जाएगा तो टोटल नंबर ओ स्टूडेंट जिनको award दिया जाएगा पी स्कूल की तरफ वो पांच बच्चे होकी के होंगे और चार बच्चे जो हैं वो क्रिकेट के होंगे ऐसा बोला गया मैं इस डाटा को यहां पर लिख लेता हूं तो होकी में टोटल रूपीज एक्स डिस्ट्रिबूशन होगा हर एक बच्चे को इन्होंने यह बूला है तो इन्होंने हमसे क्या बूला रिखन अंसरल dos फॉलिंग कोस्षेन डि फन इंफील्ड इंफोलिंघ एल्जेणी करी के अच्छा पहले तो इस पूरी इंफल्मेसिन को establish क्या किया है हम पहले नहीं देख लेते है तो हमें दिया है कि पी डिसाइडेट तो अवार्ड टोटल एमाउंट तो टोटल एमाउंट तो टोटल एमाउंट रूपीज कि 9500 ठीक है तो यह ना लिखके हम कह रहे हैं टोटल एमाउंट जो आवार्ड के रूप में देना है डिसाइड किया गया है स्कूल पी के द्वारा तो टोटल एमाउंट बाइ स्कूल पी बाइ स्कूल पी इस रूपीज कितना डिसाइड किया गया है 9500 ठीक है और क्यू स्कूल के द्वारा टोटल एमाउंट टोटल एमाउंट बाइ स्कूल क्यू और यह कितना है तो क्यों स्कूल के द्वारा जो amount decide किया गया है वो है 7370 ठीक है इसके बाद इन्होंने हमसे क्या बोला इन्होंने बोला है कि यह award पांच बच्चों को और चार बच्चों को देंगे कौन स्कूल पी तो कितने हैं तो टोटल स्टूडेंट्स तो टोटल स्टूडेंट्स पहली बात की होकी तो टोटल स्टूडेंट्स ऑफ पहली बात की होकी तो टोटल स्टूडेंट्स ऑफ होकी देखो मैं डिरेक्ली एक काम करता हूं अमांट तो मैंने लिख दिया है अब क्योंकि एक्स नंबर ओफ एक् होकी रिलेटेड है, तो होकी के स्टुडेंट्स जो है वो 5 है। ठीक है मैं डिरेक ली एक्वेशन लिख रहा हूं। फोर्स्ट पार्ट को जो मैं सौल कर रहा हूं, देखे-ःगा। गए किरेक तर तो यहाँ पर 5 स्टूडेंट्स को, अगर X रुपीज बढ़ गए स्कूल P के दुवारा प्लस चार स्टूडेंट्स को अगर Y एमाउंट मिल गया क्रिकेट में क्योंकि हौकी में X रुपीज देंगे और क्रिकेट में Y रुपीज देंगे तो जो P स्कूल अवार्ड देने वाला है उसके लिए जो क्वार्डिक एक्वेशन बनेगी वो बनेगी 5 स्टूडेंट्स को X रुपीज 4 स्टूडेंट्स को Y रुपीज टोटल एमाउंट जो वो डिस्ट्रिबूट करने वाले हैं वो फिक्स है साड़े नो हजार का ये हमारी कि वो क्या होगी ये लोग बोल रहे हैं कि 4 स्टूडेंट्स को हम X amount देंगे प्लस थी स्टूडेंट्स को हम Y amount देंगे और हम तोटल डिस्टिबूट करेंगे 7370 रुपे 7370 रुपे ये आपकी क्वाड्रिक एक्वेशन simple तरीके से form हो गई जो आपको first part के लिए लिखकर आनी है बस खतम इससे ज़्यादा कुछ नहीं हाँ जो जो given है वो लिखने जैसे मैंने लिखा total amount by school P इतना total amount by school Q इतना total number of students to be awarded in P school for hockey and for cricket are five and four respectively कहानी पूरी लिखनी है हमें done तो यह हमारी होगी first equation second का a part what is the price amount for hockey hockey में कितना price amount दिया जाएगा तो इन दोनों equation को हम blank sheet पे लिख लेते हैं एक blank sheet ले लेते हैं चलिए इधर देखिएगा क्या करेंगे यहाँ पर हम जब equation लिखेंगे तो पीछे equation थी हमारी 5x plus क्या थी देख लेते 5x plus 4y ठीक है और दूसरी equation हमारी क्या थी 4x plus 3y 4x plus 3y यही थी इसका amount और इसका amount लिख लेते हैं सामने यह था 9500 पे 9500 पे और यह था 7370 7370 यह दो equation थी मैं काम करता हूं यह जो वाई वाले टम्स देखो होकी का उन्होंने हमसे पूछा किसके बारे में पूछा उन्होंने हमसे what is the price amount for hockey hockey के लिए in all total कितना price amount है सिफ होकी के लिए दोनों school का मिला के बताना अब होकी के लिए मतलब x निकालना है x की value हमें देनी होग की रिप्रेजेंस एक्स तो यहां पर दोनों इक्वेशन को में इस त्रीके से सॉल करना है कि हमारे पास एक्स की वेल्लिव है तो य की नीड हमें नहीं है तो हम क्या कर रहे हैं हम यहां पर लिखेंगे multiply multiply 3 by first equation यहां in first equation and for in second equation तो इसको मैं first बोल देता हूं और इसको मैं second बोल देता हूं यह equation क्या बन जाएंगी तो देखो 3 का multiplication किया तो 3 into 5 is 15 plus 3 into 4 is 12 is equals to 3 into this तो 0 0 3 into 5 is 15 15 का 5 carry 1 3 into 9 is 27 and 28 done और 4 का multiplication करूंगा तो यह हो जाएगा 16x plus 12y which is equals to 4 into 0 is 0 4 into 7 is 28 to carry 4 into 3 is 12 14 14 का 4 carry 1 4 into 7 is 28 and 29 अब यह वाले equation तुम्हारी हो गई 3rd और यह equation हो गई 4th मैं यहां पर statement लिख रहा हूं 15x will give you x आगया होकी का amount और यहां पर देखना 29,480 में से 29,480 में से आप माइनस कर दीजिए 28,500 रुपे तो यह आपका आजाएगा 80 14 में से 5 गए तो 14 में से 5 गए यह बचा 9 ठीक है 8 8 से 8 गया 0 980 रुपे तो सिर्फ होकी में बटने वाला जो amount है वो कितना है 980 रुपे second part का हमारा होगा यह जवाब और यही हमसे उन्होंने पूछा था यह आपका जवाब आया है second part के लिए डन पीछह आ जाता हूं कोश्चन पर क्या बोला है उन्हें वाट इस दप्राइज एमाउंट फर होकी 980 रुपीज आपका जवाब निकल के आएगा इसके बाद और भी एक पार्ट है वो देख लेते हैं इसमें बी पार्ट और लगा हुआ है और कहां लगा है उस पर ध्यान देना और लगा है तुम्हारा second part के अंदर तो second part का एक पार्ट तो मैं solve कर चुक हूँ अगर किसी ने इसको solve किया है तो comment box में जू बताना answer check करिए price amount on which game is more and by how much अच्छा वो price amount बताईए जो की जादा निकल के आ रहा है ठीक है कौन से game की उपर निकल के आ रहा है जादा और कितना जादा निकल के आ रहा है substitute substitute value of x मतला fifth वाला statement इन आप इन दोनों में से कहीं भी डाल देजें इन first बोल देता हूँ इससे हो गई यह कि आपको y की value मिल जाएगी ठीक है तो यहां पर डाल देते हैं तो 5 multiplied with x की value है 980 980 plus 4y is equals to 9500 इसको solve करें 5 into 0 is 0 5 into 8 is 40 4 carry 5 into 9 is 45 plus 4 is 49 4 है 900 plus 4y which is equals to 9500 अगिन 4y की value यहां पर आएगी 9500 minus 4900 और यहां पर यह हो गया minus 15 में से 9 गए तो यह आया 6 15 में से 9 गए और 8 में से 4 गए तो 4 और यह 4y की value आई that means y की value कितनी आएगे तो y की value आएगे divide by 4 कर दीजे ठीक है 4 1 times 4 4 1 times 4 बच्चा 20 4 5 times 20 0 मतलब जो cricket के लिए amount जा रहा है वो है 1150 पर student और 980 रुपीज पर student सबसे ज्यादा amount बट रहा है cricket के लिए hockey के लिए तो 980 था लेकिन पर student को जो amount बट रहा है वो cricket में ज्यादा बट रहा है तो हमारा यही question पूछा गया था और पार्ट में और पार्ट में second part जो हम solve कर रहे हैं ठीक है और पार्ट में हमसे यही पूछा गया था तो हमसे क्या बोला था कि यहां पर अगर मैं कोशन में again कोशन क्या था देख लेते हैं कोशन यह था price amount on which game is more मैं कहूंगा cricket is the game in which amount is more by how much कितना ज्यादा कितना ज्यादा तो यहां पर x मतलब y की amount ज्यादा है न तो y-x कर देते हैं y-x that is 1150-980 कितना ज्यादा बट रहा है ठीक है तो शुन्य 15 में से 8 गए तो पांच तो था ओल्रडी छे और साथ ठीक है फिर उसके बाद यह हो गया शुन्य 10 में से 9 गए एक 170 रुपे ज्यादा बट रहा है डिफरेंस निकल के आएगा तो आपका स्टेटमेंट आएगा कि cricket is the game in which amount is distributed more as compared to hockey by how much तो it is 170 the difference between both the prices is 170 रुपीज 170 रुपे का डिफरेंस है यही हमसे यहां पर पूछाता अच्छा यह देखिए यहां पर भी इन्होंने लिखके दिया price amount for cricket is 170 more than the hockey यही हमारा भी answer निकल के आया है इसके third part में देखते है what will be the total price amount if there are two students each from two games अगर सिर्ग दो ही student है ठीक है तो कितना price जाएगा what will be the total price amount if there are two students each from two games मतलब एक game है आपका X hockey और दूसरा game है आपका Y cricket अगर दो student इसमें है और दो student इसमें है तो इसका answer बताईए तो यहां पर मैं कहूंगा two को common ले लिजिए X plus Y कर दीजिए ठीक है और यह आपका किसके बराबर आएगा तो यहां पर आपको यह चीज़ समझनी पड़ेगी क्या गहरा what will be the total price amount total price amount if there are two students each from two games ठीक है each from two games what will be the total price total price मतलब X plus Y की value निकालनी है तो total price अगर मैं यहां देखूं जो अभी हमने पीछे निकाला तो 980 रुपे एक game का यहां पर है और 1150 यहां पर है अगर इन values को मैं डाल देता हूं तो यहां पर 980 प्लस 1150 यह देख लेते हैं तो यह आपका आजाएगा 2 980 प्लस 1150 तो यह आजाएगा 2 ब्रैकेट यहां पर यह आजाएगा जीरो आठ और पांच तो यह हुआ आठ नो दस तेरा तेरा का तीन कैरीवन दस और ग्यारा ग्यारा का एक कैरीवन एककिस सो तीस और टोटल प्रैस जो बटेगा वह बटेगा शिक्स तू फूर चार है यार दो सो साथ रुपे दोनों गेम्स का मिला के अगर दो टोस्टूडिंट्स कहां पर हैं दोस्टूंटीं में दोस्टूडिं extra कृकिट版 तो इसका जो आमाउंट जाएगा टोटल आमांट वह जाएगा रोत चार हैर डोसो साथ रोपे ऐस फतार एपको कोशिन नम्बर question आया craft based है इसकी story दी है एक character का नाम दिया है जो है कि इनका नाम है जग्दीश जग्दीश है a field which is in the shape of a right angle triangle aqc जग्दीश के पास एक जमीन का तुकड़ा है जिसका जो shape है वो right triangle shape है aqc aqc आप देख रहे हैं यह वाला वर्टेक्स यह वाला वर्टेक्स और यह वाला वर्टेक्स इसको जग्दीश ने join किया तो उसको मिला कि उसका जो जमीन का तुकड़ा है वो triangle based है right triangle का formation कर रहा है ठीक है he wants to leave a space in the form for a square pqrs inside the field for growing wheat ठीक है वो एक square shape बीच में ऐसी रखना चाह रहे हैं कि जहां पे वो खेती बाड़ी कर सकें बाकी वो triangle की इस part को काटके निकालना चाह रहे हैं तो बीच में square square एक एक ऐसा figure है जिसकी चारों side equal होती है ठीक है यहां पर यह ग्यहूं उलगवाना चाह रहे हैं ठीक है यहां सबजियां उलगवाना चाह रहे हैं in the field पर हमारे पास a c q field है और हमारे पास जो square है वो है p q r s b पोल की हाइट है ओभी आगे based on the above information answer the following questions अब इस information पर based आप questions के जवाब दीजिए हमें यहां पर पी जो दिया है उसका coordinate लिखके दिया है minus 200,0 और जो q का coordinate दिया है वो 200,0 दिया है ठीक है हम questions देख लेते हैं क्या हम से पूछे गए हैं तो diagram यहां पर हमारे पास taking o as origin coordinates of p r minus 200,0 ठीक है पी का coordinate हो गया हमें जो दिया हुआ है and q r 200,0 q का coordinate हमें दिया हुआ है p q r is being a square what are the coordinates of r and s आप बताइए r और s का coordinate क्या होगा अब अगर o origin है अगर o origin है तो देखें मैं अलग color के pen से आपको दिखाता हूं यहां पर o से यह दो unit 200 को represent कर रहे है तो अगर एक unit 100 और दूसर unit 100 को represent कर रहा है तो 200 हुआ उपर की तरफ मैं move करूंगा कितना तो यहां पर मैंने move किया 100,200,300,400 that means जो r का coordinate निकल के आएगा r का coordinate निकल के आएगा o से o से 200 और 400 तो हमारा आपसे सक 200 है और हमारा जो साइट में move करता हूं o o के अगर दूसरे साइट में move करता हूं तो नेगेटिव होगा तो o से नेगेटिव साइट में गया कितना minus 200 ऊपर में गया positive होगा second quadrant आ रहा है तो second quadrant में मैं कहूंगा जो p का coordinate दिया है वो दिया है minus 200,400 ठीक है p नहीं rs का तो यहां पर basically यह s है तो rs के coordinates मैंने लिख दी है यही हमसे पूछा गया था what are the coordinates of r and s लिख दी हमने r and s what is the area of the square p q rs अब देखो यहां पर area पूछा है तो solution जो हमें solve करना है वो area के लिए हमें solve करना है अब area निकालना है किसका square का area निकालना है square का तो मैं एक sheet ले लेता हूँ और क्योंकि हमें triangle दिया है तो मैं आपको triangle के थ्रू ही समझाता हूँ यहां से लेके यहां तक और triangle के अंदर हमसे का था एक square बना हुआ है तो हमें इसी का एरिया बताना है ठीक है और इसके अंदर एक पोल था स्टेंडिंग पोजिशन में तो यहां पर जो इन्होंने फिगर हमें दिया था वो थोड़ा सा हमारा चेंज हो जाएगा फिगर ऐसा नहीं था मैं फिर से बना देता हूं फिगर जो था वह बेसिकली एक पूरा राइट राइंगल है राइट राइंगल के अंदर स्क्वाइर बनावा बीच में पोल है तो हमें स्क्वाइर का अगर एरिया देना है तो हम यहां पर बोल रहे हैं स्क्वाइर का एरिया देने के लिए कि यहां से यहां और अंदर स्क्वाइर यह स्क्वाइर ठीक ह इसका हमें coordinate पता है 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 देखिएगा यह है P, Q, R, S तो P, Q, R, S P, Q, R, S P का coordinate इन्होंने दिया है minus 200, 0 इसका coordinate इन्होंने दिया है 200, 0 इसका coordinate हमने निकाला 200, 400 और इसका coordinate हमने निकाला है minus 200 comma 400 अब area बताना है area बताना है मतलब O से इधर में कितनी units चला? इधर में 2 units चला था 200 और इधर कितना चला? 200 that means ये जो PQ है PQ 400 units का है 400 units क्योंकि इन्होंने question की शुरुवात में हमें कहा है कि PQ RS is square ये एक square है तो area of square area of square का जो formula होता है वो होता है side multiplied with side और side multiplied with side का मतलब है 400 multiplied with 400 ये ही करना है आपको बस और ये area आपका निकल के आएगा 4 into 416 0000 square units ये आपका second part solve हो गया area of the square PQ RS is 16 4 बार 0 1,60,000 square units ये एरिया होगा चलिए मूव करते हैं इसके next part की तरफ वाट इस दे लेंथ अफ दे डाइगनल पी आर इन स्क्वाइर PQ RS लेंथ अफ दी पी आर मतलब पी वर्टेक्स से लेके आर वर्टेक्स तक की लेंथ हमें बतानी है क्योंकि ये हमें square दिया है इसी में आ जाते है क्योंकि हमें ये center में square दिया है हमें यहां से लेके यहां तक की डाइगनल की length बतानी है PR की length बतानी है तो इसके लिए आप यूज करिए Pythagoras theorem Pythagoras theorem क्या कह रहा है इसको देखिएगा Pythagoras theorem कहता है मैं red pen से दिखायता हूं और मुझे basically ये वाली length बतानी है ठीक है PR तो to find PR ये hypertonus होगा क्योंकि हमें 90 degree का angle formation हो रहा है तो PR का square is equals to PQ का square plus RQ का square using Pythagoras theorem using Pythagoras theorem और ये हम कर रहे हैं third part के लिए solve ठीक है third part हम red pen से दिखा रहे है अच्छा ये second का B part है second का B part है तो board clear करके मैं यहां पर लिख देता हूं ये second का B part है ठीक है और ये second का A part था और इनके बीच में और लगा था इसलिए मैंने red pen का use कर लिया है done diagonal की length बतानी है पाइथोगोरिस theorem का use कर रहे है PR square is equal to PQ square plus RQ square PQ square is PR square is देखो PR square is hypotenuse तो PR square is what PQ का square 200 और 200 मतलब 400 की side थी 400 का square plus RQ भी 400 है तो 400 का square 400 का square मतलब 1600 डबल जीरो डबल जीरो plus 1600 डबल जीरो यह value आएगी PR square की तो कुल मिलाके जो PR square की value आजाएगी वो निकल के आएगी 16 plus 16 is 32 तो यह आगया 32 और 40 एक दो तीन चार PR की value हो जाएगी root of 32 total 4 zeros ठीक है और यहां से अगर मैं देखूं तो 40 अंदर है मतलब 10 जो है वो 4 टाइमस मल्टिप्लाई है तो यहां से 2 10 बहार आगये मतलब 100 बहार आजाएगा तो 100 बहार आगया 32 में 2 extra है तो यहां पर आजाएगा 4 that means इसका जो root आएगा वो आएगा 400 root 2 root 2 units यह length है ठीक है यह length निकल के आए किसकी PR की 400 root 2 तो root of this 3,20,000 is 400 root 2 इस तहीं के से आपको solve करना था second part का और ठीक है और part इसका last आपको जो third part दिये है वो दिये है if s divides ca in the ratio k is to 1 अगर s एक ऐसा point है जो पूरे ac को पूरे ca को देखो c से a की बात की गई है k is to 1 के ratio में बाट रहा है तो आप बताईए k की value क्या आएगी अगर point a आपको given है where point a is 200 and 800 where point a is 200,800 इसका coordinates दिये है ठीक है हम देख लेते हैं हम एक sheet ले लेते हैं वहाँ पर आपको इस part के लिए अलग से तरीका बताता हूँ देखो third part को कैसे solve करना है third part के लिए basically मुझे एक triangle given है इस triangle के अंदर मुझे एक square बना हुआ मिला हुआ है ठीक है यहाँ पर a vertex है जिसका coordinate मुझे दिया है 200,800 done और यहाँ पर एक point मुझे दिया है और यह बोल रहा है यह ks to 1 के ratio में बाट रहा है कौन सा point है यह? यह है s point ठीक है? यह है s point k is to 1 का ratio और यहाँ पर जो point मुझे दिया इन्होंने यह मुझे दिया c and q triangle तो a, q, c इस triangle के अंदर यहाँ पर 90 degree का angle बना है यह भी clear है में? ठीक है और हमें यह बोला है कि k is to 1 अगर यह 90 और अंदर square है तो यहाँ पर भी 90 degree का angle बनेगा? हाँ, ठीक है k is to 1 का ratio दिया है जो c a को divide कर रहा है तो c a की जब मैं बात करूँ तो हमें जो ratio दिया है वो दिया c s upon sa का c s upon sa का जो की ratio हमें दिया है k is to 1 का और हमें k की value बतानी है तो k की value बताने के लिए हम देखे क्या कर रहे हैं हम एक triangle ले रहे हैं कौन सा triangle ले रहे हैं मैं आपको ये भी बतायता हूँ r and p यहाँ पे r है, यहाँ पे p है हम एक triangle ले रहे हैं जहाँ पर वो triangle का area अगर मैं देखूँ तो triangle is basically हमें ये पता होना चाहिए कि c s की value क्या है और sa की value क्या है ऐसे रिप्रेजेंट कर रहे है वन को तो ऐसे की value तो मैं एक triangle ले रहा हूँ a r s इस triangle a r s के अंदर हम देखें तो in triangle in triangle a r s इसको notice करिएगा a r s triangle के अंदर a r का square a r का square added with s r का square is equals to a s का square यह होगा ठीक है अभी हमें a r का square तो पता है a r का square की जो value है देखो r q q जो point था यह आपको 200,0 दिया था r का coordinate था आपका 200,400 तो a r की बीच का distance अगर मैं देखूं तो यह vertical distance जो है यह 400 का है 1,2,3,4 400 का है यह तो हम कहेंगे a r की जो length है 400 square plus s r की length s r की जो length है यह again 400 है तो 400 का square which is equals to a s का square hypotenuse तो यह आ जाएगा आपका 1600 200 और 1600 200 और a s का square that means again यह आएगा 32 that means a s की जो value आ रही है वो आ रही है 400 root 2 तो जो a s है वो basically represent कर रहा है 400 root 2 वाले distance को done अच्छा अगर मैं c s वाले distance देखू तो in triangle in triangle s p c s p c s c s c का square is equals to s p का square plus c p का square s p का square s p का square अगर मैं देखू हूँ तो यह r q के बराबर होगा अगर यह 400 है तो यह भी 400 होगा तो यह होगा 400 का square plus c p अगर मैं देखूँ तो c p हमें drawing में आना पड़ेगा c p c और p तो एक दो तीन चार again 400 का square तो यह भी आ जाएगा 400 का square same value आएगी s c square की तो s c square की value basically यहाँ पे s c जो निकल के आएगा s c की value निकल के आएगी again 400 root 2 अब अगर हम ratio की बात करें तो c s और s a की value अगर यहाँ डाल दें तो 400 root 2 upon 400 root 2 is equals to k by 1 को represent कर रहा है k की value क्या होगी तो k की value भी 1 होगी मैं कहूंगा अगर यह पूरी चीज इस पूरी चीज से कट रही है तो 1 इधर आ जाएगा 1 into 1 is 1 k की value भी 1 होगी तो जो ratio दिया है वो 1 is to 1 का ratio दिया है इस पकार से आपने कुल मिलाके कर लिये है solve कितने question यहाँ पर आपने 38 question पूरे solve कर लिये 38 questions जहाँ पर आपको first second or third part दिया था तो मैं पूरा यहाँ पर आप लोगों से यह मान के चलता हूं कि आप लोगों ने इस video को पूरा last तक watch किया है पूरे proper तरीके से हमने sample papers 2023 को कर दिये खतम और यहाँ पर इन 5 वीडियो के माध्यम से जो कि पहली वीडियो थी मेरी mcq दूसरी वीडियो थी हमारी very long very short answer type variety फिर short answer type variety फिर long answer type variety और यह थे case based के तीन question ठीक है 36 37 38 जिसके अंदर number और सब पार्ट्स थे जो हमने proper तरीके से यहाँ पर हर एक चीज को समझाते हुए आपको इस video को cover up किया है sample paper 2023 अपने friends तक जूरू शेयर करिये अगर आप institute definite success पार्ट्शाला के बारे में कुछ जानना चाते हैं इनका offline model कैसे काम कर रहा है हमारा online model कैसे काम कर रहा है आप offline में कैसे join कर सकते हैं तो हमारे phone numbers available हैं आप हमारे phone numbers पे call करिये हमारा जो institute है definite success वो बोपाल MP मध्यपदेश में available है ठीक है तो आप आईए यहाँ पर हम लोग best results आपको दे रहे कई सालों से ठीक है और अब आपके साथ online है तो वीडियो को लाइक जू करिए अपने दोस्तों तक जू फैलाईए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए क्योंकि बहुत प्यारी प्यारी चीज़े आप लोगों के लिए आ रही है चलिए मिलते हैं next sample paper में एक और sample paper टोटल 5 साल के sample paper में आप लोगों को करवा रहा हूं इसलिए वीडियो को वाच करना जरूरी है एक एक question में साथ solve करिए ठीक है तो मिलते हैं next sample paper 2022 में तब तक के लिए अपना ध्यान रखो bye and take care